हेलो बच्चों, कैसे हो सब लोग? बच्चे आप लोग का एक बहु प्रतीक्षित, कहने का मतलब है बहुत दिनों से इंतजार जिसका चल रहा था, आज JAC Board ने उस इंतजार को फिनिश कर दिया। और वो इंतजार का विषय क्या था? तो मॉडल सेट। तो बच्चे ये मॉडल सेट JAC Board ने आप लोग के लिए अभी अभी जस्ट अभी कुछ पल पहले जारी कर रखा है। और मेरे को लगा जब मैं अभी अभी जब मैं जब आप लोग का क्लास दे रहा था उसी दरमियान वो जारी हुआ और आप लोग का पूरा का पूरा एकदम लग रहा था कि मॉडल सेट आ गया, मॉडल सेट आ गया। तो बच्चे मैंने उस मॉडल सेट का एक डिस्क्रिप्शन आप लोग के पास लेकर के आया हूं, आप अच्छे से समझ लीजिएगा। ये रहा JAC Board का मॉडल सेट, जो आप JAC Board के ओरिजिनल वेबसाइट पर जाकर के उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, अपने स्वयं भी आप देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि क्वेश्चन नंबर कितना से लेकर क्वेश्चन नंबर कितना तक कितने मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, क्वेश्चन नंबर कितना से कितना तक के बीच में अगर इतना क्वेश्चन है तो उसमें कितना मेरे को लिखना है। मतलब ये बहुत जरूरी वीडियो है, आप इसको पूरा पूरा अच्छे से समझ लीजिएगा। तो बच्चे झारखंड शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद मतलब JAC Board ने अभी जारी कर रखा है वार्षिक परीक्षा 2023-24 के लिए मॉडल प्रश्न पत्र। सबसे पहले तो बच्चे ये मॉडल प्रश्न पत्र ट्वेल्व बारहवीं कक्षा के लिए है और मैं अपना पेपर सब्जेक्ट फिजिक्स लेकर के आया हूं। तीन घंटा आपको एग्जामिनेशन में समय मिलेगा बच्चा, और आपका जो क्वेश्चन आ रहा है सत्तर नंबर का प्रश्न आ रहा है। सबसे पहला तो निर्देश दिया हुआ है कि सभी परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे, हमेशा रहता है। ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, सभी प्रश्न अनिवार्य है, ये भी आप जानते हैं। और बच्चे जरूरी बात, पहला जरूरी बात कि कुल प्रश्नों की संख्या आपका अड़तालीस रहेगा, जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे वो अड़तालीस रहेंगे। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पच्चीस तक एमसीक्यू रहेगा। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पच्चीस तक, क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के पच्चीस तक एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा। सब में चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, सभी एक एक मार्क्स का रहेगा। इसका मतलब है कि पच्चीस नंबर का आपका एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव आ रहा है क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पच्चीस तक। क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पच्चीस तक आपका एमसीक्यू रहेगा। सभी में चार चार ऑप्शन दिए हुए रहेंगे और उस चार ऑप्शन में कोई एक सही होगा, वो सही ऑप्शन आपको लिखना है अपने उत्तर पुस्तिका पर ही, आपके आंसर सीट पर ही। इसके लिए कोई आपको ओएमआर सीट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। जैसे अगर मैं बोलूं कि क्वेश्चन नंबर वन है, ये कोई क्वेश्चन है, इसके option A B C D अगर चार ऑप्शन है और अगर इसके ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है तो हमको ऐसे आंसर ए ए और फिर यहां पर उसका जो वैल्यू है सो लिख देंगे <coughs> तो अपना आंसर हो जाएगा। ए हुआ, सबसे पहले मैं ऑब्जेक्टिव का बात करा, ए हुआ आपका ऑब्जेक्टिव। अब अगर हम अब अगर हम इसके आगे क्वेश्चन को बढ़ाते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस से लेकर के आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर आगे बढ़ते हैं तो 26 से लेकर के 34 तक, 26 से लेकर के 34 तक, 26 से लेकर के 34 तक। अब 26 से 34 का मतलब हो गया कि कितने क्वेश्चन, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 9, उसमें से कितना लिखना है, तो उसमें से लिखना है एनी 7। बच्चे बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, टोटल 9 क्वेश्चन रहेगा, 9 में से कोई 7 लिखना है और सभी एक एक नंबर का रहेगा। इसका मतलब है कि 7 नंबर का प्रश्न आपका यहां भी ए, ए 1 मार्क्स वाले होते हैं, एक लाइन वाले होते हैं, 2 लाइन वाले होते हैं, एक वर्ड वाले होते हैं। जैसे अगर मैं अभी क्वेश्चन आपसे पूछ रहा था, पूछा है क्वेश्चन कि बताइए एंगल ऑफ डीप पोल पर कितना होता है, तो आपको आंसर लिखना 90 डिग्री, ये लिखना है, है ना। तो ऐसा क्वेश्चन 1 मार्क्स में आएगा। क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर क्वेश्चन नंबर 34 तक 9 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से कोई 7 आपको लिखना है, सभी एक एक नंबर का रहेगा और 7 नंबर का ये भी एक तरह का वेरी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा। हम उम्मीद करें बच्चे आपको समझ में आ रहा है, एकदम से क्लियर है। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि 1 नंबर से लेकर के 25 नंबर तक एकदम से एमसीक्यू रहेगा, 26 नंबर से लेकर के और 34 नंबर तक टोटल 9 क्वेश्चन, जिसमें से 7 लिखना है, ये भी 1 मार्क्स का ही रहेगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 35 से लेकर के 42 तक। क्वेश्चन नंबर 35 से लेकर 42 तक, इसका मतलब है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 8 रहेगा, जिसमें से एनी 6, कोई 6 आपको लिखना है, कोई 6 लिखना है, और ये तीन तीन नंबर का प्रश्न रहेगा और ये 18 नंबर का क्वेश्चन टोटल रहेगा। बच्चे इसको हम लोग कहते हैं, कैसा कहें, question number 35 to 42 are short answer questions out of which it, it is mandatory to answer any 6 questions. इस क्वेश्चंस कैरीज 3 मार्क्स। ये पूरा का पूरा प्रश्न 3 नंबर करेंगे, मतलब 18 नंबर का आपका ये शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा। शॉर्ट क्वेश्चन कहने का होता है बच्चे, ये भी लॉन्ग क्वेश्चन रहता है, लेकिन चूंकि उसको जगह नहीं मिलता है 5 मार्क्स वाले में, तो यहां पर पुट कर दिया जाता है। सो बच्चे इसको शॉर्ट का मतलब कतई नहीं सोचिएगा, ये लॉन्ग क्वेश्चन ही होता है। तो 3 आपको यहां पर 6 प्रश्न आपको यहां लिखना है, 3-3 नंबर का प्रश्न होगा 18 नंबर का। और लास्ट में जाते हैं हम लोग कि 48 से 43 से लेकर के और 48 के बीच में, 43 से 48 के बीच में मतलब हो गया टोटल 6 क्वेश्चन, और 6 क्वेश्चन में आपको एनी फोर, एनी फोर, 4 क्वेश्चन लिखना है और सभी 5-5 नंबर के प्रश्न आएंगे 20 नंबर का, और इस प्रकार से टोटल 70 नंबर का क्वेश्चन एग्जामिनेशन आपका होने जा रहा है बच्चे। और अगर मैं ये देखो दिखला दूं आपको, तो ये देखिए आपका क्वेश्चन उसने दिया है, ये सारे के पूरा का पूरा क्वेश्चन दिया है बच्चा। ये क्वेश्चन का मैं सोल्यूशन लेकर के बिल्कुल पार्ट पार्ट करके सोल्यूशन लेकर के डिटेल, ये ऑब्जेक्टिव तो ठीक है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में केवल आप ए बी सी डी अगर याद करके जाएंगे तब भी आपके लिए बेनिफिशियल नहीं रहेगा बच्चे। तो आखिर ये आंसर ए हुआ क्यों, आंसर बी क्यों हुआ, पूरे व्याख्या के साथ मैं आपको ये क्वेश्चन इसका आंसर लेकर के आऊंगा। और चलिए इसके बाद अब ये सारे क्वेश्चंस का आंसर तो मैं पूरा डिस्क्रिप्शन डिटेल के साथ लेकर के आऊंगा, और लॉन्ग क्वेश्चन ये इसका पूरा डेराइवेशन के साथ बच्चे मैं आपको लेकर के आऊंगा। मैं सारा पूरा का पूरा प्रश्न मैं यहाँ पर आपको दिखला दे रहा हूं कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपके आ रहे हैं, तो बच्चे आप देख लीजिए कि लास्ट क्वेश्चन नंबर 48 है और ये 48 क्वेश्चन आपका इत्तेफाक से देखिए एमसीजी आपका 48वां नंबर क्वेश्चन है जो हम बहुत अच्छा से आपको बताए थे। और जो भी बच्चे आप हमारे Question bank को किए होंगे तो आप एक बार क्लियर कीजिएगा कि लगभग लगभग सारे के सारे प्रश्न Question bank में ये टोटल क्वेश्चन ऑलरेडी पहले से दिया हुआ है, इसलिए मैं जितना भी Question bank आपको कराया हूं बच्चा वो पूरे Question bank को अच्छा से कीजिएगा। लेकिन उसके अलावा भी मैं इस पूरे मॉडल सेट का बिल्कुल क्वेश्चन बाय क्वेश्चन एक वेल आंसर के साथ मैं आपके पास आऊँगा बच्चे। और मुझे लगा कि मैं पूरा का पूरा, आ, एक अच्छा सा आपके मन में जो एक अभी चल रहा था क्वेश्चन कि सर कैसा क्या होने वाला है, इसका मैंने पूरा जानकारी लेकर बच्चा आप लोग के पास आया था। और मैं उम्मीद करूं कि आप लोग को मॉडल पेपर का पूरा जानकारी हो चुका है। तो चलिए बच्चे, आपका मॉडल पेपर का जो एक मन में चल रहा था कि कैसा होगा नहीं होगा, ये सारा का सारा मैंने क्लियर कर दिया। तो आप इसको एक बार दो बार अच्छा से सुन लीजिएगा ताकि आपको क्लियर हो जाए। ओके बच्चे, बाय बाय।